प्रधानमंत्री आज उत्राखंड और राजस्थान दौरे पर हैं उत्राखंड में पियम मोदी तीन लोगसभा सीटों को साधेंगे वही राजस्थान के रण में करॉली धौलपुर संसदी शित्र में हुंकार भरेंगे ये खास रिपोर्ट देखें पियम मोदी के तुफानी दौरे जारी लोगसभा चुनाव की तयारी उत्राखंड और राजस्थान के दौरे पर पियम मोदी उत्राखंड दो पहर बारा वजे विश्य योग की राजधानी रिशिकेश की धरती से आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हुंकार भरेंगे और एक जन सभा के जरिये पिहरी लोगसभा, हरिद्वार लोगसभा और पौली लोगसभा के मदद दाताओं को संबोधित करेंगे पियम की सभा रिशिकेश के IDPL इस्थित होकी मेदान में होगी टीडी लोगसभा सीट से तीन बार की सांसद माला राजी लक्ष्मिशा को बिजेपी ने फिर से प्रत्याशी बनाया है पौली सीट पर सांसद्व पार्टी के राष्टे मीडिया प्रमुक अनिल बलूनी और हरिद्वार से पुरोव सियम त्रिवेंदर सिंग रावत पर दाव लगाया है इसे से पहले पीम ने दो अप्रेल को कुमाओ मंडल के अंतरगद रुद्रपूर में जनसभा को सम्बोधित किया था पीम की सभा में सीअम पुशकर सिंग धामी समेत तमाम दिगजनेता मंच पर मौजूद रहेंगे राजस्थान दोपहर तीन बजे आज पीम मोदी राजस्थान के करोली धौलपूर संसेदे शित्र में बिजेपी प्रत्याशी इंदू देवी जाटो के समर्थन में जनसभा को सम्बोधित करेंगे पीम की जनसभा करोली के सिधार सेटी में होगी इसे जन सभा में धॉलपुर, करोली, भरतपुर, सवाई माधोपुर, दोसा एवं कोटा से बिजेपी के कारिकरता संगठन पताधिकारी एवं नेता उपस्थेत रहेंगे साथ ही प्रधान मंतरी नर्दर मोदी की सभा में प्रदेश के मुख्य मंतरी भजलाल शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी समेत तमाम नेता और संगठन पताधिकारी मौजूद रहेंगे चुनाओं की तारिकों के नस्दीक आने के साथ साथ राजनितिक तापमान पढ़ने लगा है प्ये मोदी समेत विजेपी के तमाम दिगजनेता तुफानी प्रचार में जूटे हैं ऐसे में चार जुन को पता चलेगा कि आखिर मतदाता के मन में क्या है वे रिपोर्ट भारत एक्सप्रेस